हेलो दोस्तों, मैं vikrant आपका आपके यूट्यूब चैनल vikrant फैक्ट में फिर से स्वागत करता हूं। और दोस्तों आज हम बताने वाले हैं कि आपका अगर एडमिट कार्ड ctet का डाउनलोड नहीं हो रहा है, ctet का एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं हो रहा है, Invalid बता रहा है तो क्या करें। जी हाँ, बहुत लोगों का हमने चेक किया, Invalid उनका बता रहा है, तो आप जिसका Invalid बता रहा है उसका क्या करना है अब मैं आपको पूरा क्लियर करने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा, वीडियो आठ से दस मिनट की बनेगी, पूरा क्लियर करिएगा तभी आपको समझ में आएगा। मैं आपको नोटिस सीटेट जो प्री एडमिट कार्ड है, लिंक वन है, लिंक टू है, दोनों में दिखाऊंगा। इसके बाद आपको नोटिस पढ़ के बताऊंगा कि क्या दिक्कत है, जिसका दिक्कत है उनका क्या किया गया है सीटेट के द्वारा, सीबीएसई के द्वारा, मैं सब क्लियर करने वाला हूं। तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले आपको दिखाते हैं, इसमें एक लोग का हम चेक करते हैं यहाँ पर एडमिट कार्ड। हमने रजिस्ट्रेशन फिल किया है, रजिस्ट्रेशन नंबर, फिर यहाँ से हम डेट लेते हैं, डेट लिए, यहाँ पे मंथ चूज किए, फिर यहाँ पर ईयर हमने चूज किया। ओके, यहाँ पे ईयर चूज किया हमने। यहाँ पर क्या डाला, सिक्योरिटी पिन। आपको भी इसी तरह डालना है, वेबसाइट खोलना है। अगर आपको वेबसाइट खोलना नहीं पता है, वेबसाइट हमने पहले वीडियो में बता चुका है, आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे। और यहाँ आई बटन पे देखिए, आपको यहाँ पे शो कर रहा होगा, वहाँ पे आप उस वीडियो में जा कर के देख सकते हैं कैसे कैसे वेबसाइट खोलना है, कहाँ से डाउनलोड करना है, पूरा क्लियर किए हैं। इसमें भी लिंक दे देंगे, आप वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे आपको सिक्योरिटी पिन करता हूँ, भर देता हूँ Y P seven zero nine eight. Okay, मैंने यहाँ पे सिक्योरिटी पिन फिल कर दिया। अब यहाँ पे आपको हमने यहाँ पे पूरा डिटेल भर दिया है, रजिस्ट्रे Application नंबर और डेट ऑफ बर्थ पूरा भर दिया है। पहले डेट रहेगा, फिर मंथ रहेगा, फिर ईयर रहेगा, फिल कर दिया। अब यहाँ पे आप देखिए, अब देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है ये, Invalid Application number और डेट ऑफ बर्थ। तो यहाँ पे इनका क्या हो रहा है, इनका Invalid दिखा रहा है, Invalid Application दिखा रहा है। ओके, हम यहाँ पे अब यहाँ पे पीछे चलते हैं। अब यहाँ पे हम अब पहले हमने एक में लिया था pre download pre admit card दिसंबर 2021, लिंक वन में लिया था, अब लिंक टू में लेते हैं। ओके, लिंक टू में लेते हैं। अब यहाँ पे हम यहाँ पे Application फिल कर फिर पेस्ट कर देते हैं उनका। यहाँ पे हमने उनका फिल कर दिया। फिर इसके बाद हमने यहाँ पे डेट चूज किया। इनका अभी नहीं दिखा रहा है, इनका सेकेंड फेज में होगा, कैसे होगा मैं आपको सब बताने वाला हूँ। यहाँ पे इनका डेट फिल किया, यहाँ पे हमने इनका ईयर सेलेक्ट किया, फिर यहाँ पे हमने सिक्योरिटी पिन डाला। सिक्योरिटी पिन है four four M eight Q zero four. यहाँ पे हमने उनका डाला।
देखिए यहाँ पे भी Invalid नंबर और डेट ऑफ बर्थ दिखा रहा है, Application नंबर और डेट ऑफ बर्थ दिखा रहा है। तो मैं आपको बता दूं, इनका Invalid फॉर्म में कोई दिक्कत नहीं है। जी हाँ, फार्म में इनके कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इनमें दिक्कत ये है कि इनका जो एग्ज़ाम है वह 16 से, पूरा आपको बता दूं, 16 से 13 जनवरी तक एग्ज़ाम है। 16 दिसंबर से 13 जनवरी 2021 से 22 तक एग्ज़ाम है। अब जिसका एडमिट कार्ड, जिसका एग्ज़ाम कब है, जिसका एग्ज़ाम 1 जनवरी 2022 13 जनवरी 2022 तक है, उनका एडमिट कार्ड अभी नहीं दिखा रहा है। जी हाँ दोस्तों, उनका एडमिट कार्ड नहीं दिखा रहा है। जिनका एक जनवरी से एक जनवरी से 13 जनवरी 2022 तक है, उनका एडमिट कार्ड नहीं दिखाएगा। उसमें दिक्कत कोई नहीं है। आप देखिए, आप डरिए मत। जिनका Invalid बता रहा है date of birth application number, उनका एडमिट कार्ड आएगा, उनका एडमिट कार्ड दिखाएगा। अभी जब पाँच छः दिन, पंद्रह दिन, दस दिन, बारह दिन बाद दिखाएगा। अभी फिक्स नहीं किया है सीबीएसई ने कब उनका दिखाने वाले हैं, लेकिन मैं आपको अभी नोटिस पढ़ के दिखाने वाला हूं कि जिसका एडमिट, जिसके Application में, जिसके फॉर्म में गलती है, फ़ोटो नहीं दिख रहा है या कोई और समस्या है, सीबीएसई के द्वारा उनको सीबीएसई के द्वारा उनको मैसेज भेजा गया है कि उनको क्या दिक्कत है, उनका समस्या क्या है। आप चेक करेंगे तो यहाँ पे अगर कोई दिक्कत रहेगी तो उनको बता देगा। जैसे आपका फ़ोटो में कोई दिक्कत है तो यहाँ पे आपका फ़ोटो दिखा दिखा देगा, दिक्कत बता देगा। अब यहाँ पे आपको कोई भी समस्या होगा तो यहाँ पे उनको बता रहा है। इसका मतलब Invalid Application Date of birth लिख रहा है, तो इसका मतलब है कि फार्म आपका सही है, लेकिन आपका जो एग्ज़ाम है एक जनवरी से तेरह जनवरी 2022 के बीच में है, इसलिए आपका वो अभी दिखा नहीं रहा है। तो प्लीज़ डरिएगा मत। मैं अब आपको नोटिफिकेशन जो नोटिस आया है सीबीएसई के द्वारा उसे पढ़कर बताने वाला हूँ। तो क्लियर हुआ कि नहीं? अगर आपका Invalid Application number date of birth दिखा रहा है तो आपका हंड्रेड परसेंट फार्म सही है, बस शर्ते आपका जो एग्ज़ाम है एक जनवरी से है, मतलब सेकेंड फेज में है, फर्स्ट फेज में नहीं है, इसलिए आपका दिखा नहीं रहा है एक जनवरी के। अब एक जनवरी से एग्ज़ाम है तो हमें उम्मीद है कि लगभग जो सीबीएसई है वह आपका जो एडमिट कार्ड दिखाएगी या पूरा एडमिट कार्ड आपको दिखाएगी, वो दिखाने वाली है लगभग बीस के बाद, बीस दिसंबर के बाद। आप चेक करते रहें, चेक करते रहें, आपका वो दिखा देगा। तो प्लीज़ आप इसके लिए पैनिक मत लीजिएगा। आपको अगर और भी अब भी कोई दिक्कत है, आप नहीं चेक कर पा रहे हैं, आपको कोई समस्या है, तो आप हमारे व्हाट्सअप नंबर अट्ठासी चालीस पंद्रह उन्नीस तिरपन पर, अट्ठासी चालीस पंद्रह उन्नीस तिरपन पर केवल व्हाट्सअप मैसेज करिएगा, कॉल अलाउ नहीं है, केवल मैसेज करना है आपको, मैसेज मैसेज करना है। इस नंबर पर आपको मैसेज करना है। मैसेज करके बताइए सर मेरा डेट ऑफ बर्थ ये है, मेरा रजिस्ट्रेशन ये है, मेरा फार्म डाउनलोड नहीं हो रहा है, एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं हो रहा है। मैं आपको रिप्लाई करूँगा। 10 से 15, 5 मिनट, 10 मिनट जो भी समय लग सकता है, मैं आपको आपको आपका मैसेज का रिटर्न करूँगा, जवाब दूंगा, आंसर दूंगा। तो आप डरिए मत, आपका एडमिट कार्ड है, आप निधड़क पढ़ाई करिए। जी हाँ, आप निधड़क पढ़ाई करिए, क्योंकि दिक्कत आपकी मेन है एडमिट कार्ड की नहीं, दिक्कत मेन आपकी है पढ़ाई की। तो पढ़ाई करिए। चलिए मैं अब आपको नोटिस पढ़ के दिखाता हूँ, नोटिस में क्या है। ओके, मैं यहाँ पे बैक जा रहा हूँ। ओके, बैक गया मैं। ये पब्लिक नोटिस देख लीजिए, ये central teacher eligibility test CTET central board of secondary education जो करवाती है सीबीएसई, उसके द्वारा ये नोटिस दिया गया है। एक नोटिस पढ़ के दिखाता हूँ नोटिस में क्या है। यहाँ पे मैं डाउनलोड किया हूँ, फिर आपके लिए फिर कर लेता हूँ, पूरा क्लियर आपको दिखे। ये है, खुल रहा है आपका नोटिस। अब यहाँ पे नोटिस आप पढ़िए, यहाँ पे क्या दिख रहा है। पहले नंबर ये देख लीजिए आप, सीबीएसई के द्वारा जारी किया गया है public notice. Public notice e admit card आप डाउनलोड CTET दिसंबर 2021 11 तारीख को जारी किया गया है। मैं आपको the centre the central board of secondary education will be conducting the central teacher eligibility test CTET in computer based mode. सबसे पहले आपको पता ही है कि ये ऑनलाइन पेपर होगा, CBT computer based होगा। ड्यूरिंग 16 से लेकर के इकतीस तेरह जनवरी तक 2022 तक ये कराई जाएगी। अब क्या है, the admit card of candidate who है paid the fees and allotted examination date during sixteen इकतीस दिसंबर 2021 have been uploaded of the on the CTET website. इस पे the admit card for the candidate who have been allotted date of examination during first तेरह जनवरी दो हज़ार बीस conducted course of time. तो यहाँ पे ये कह रहे हैं कि जिनका जिनका फीस पेमेंट हुआ है, जिनका भी कोई दिक्कत नहीं है, उनको 16 से जो इकतीस दिसंबर तक है, 16 से 31 दिसंबर तक हमको कंप्लीट एडमिट कार्ड अपलोड कर दिया है, एडमिट कार्ड अपलोड कर दिया है। बिन अलॉटेड ड्यूरिंग जिसका 1 से 13 तक है उनका अपलोड किया जाएगा पेपर आते समय। जी हाँ, पेपर आता रहेगा, हम आप उनका जो पेपर आएगा उनको हम 1 से 13 जनवरी के बीच वालों को डाउनलोड कर देंगे। जिनका भी Application number invalid या Date of birth invalid बता रहा है तो इसी यही के बीच के हैं लोग, उन्हीं को बता रहा है। तो क्लियर हुआ कि नहीं? 1 से 13 जनवरी के जिसका बीच है उन्हीं का ये दिक्कत कर रहा है, Invalid रजिस्ट्रेशन Application या Invalid वो दिखा रहा है डेट। अब देख लीजिए the admit card, अगर आपने फीस पेमेंट किया है तो आपका 100% मान के चलिए फीस पेमेंट हो गया है सक्सेसफुल, तो आपका एडमिट कार्ड आएगा, पेपर होगा, नो प्रॉब्लम, नो पैनिक, बिल्कुल तैयारी करिए दरअसल। अब the admit card for all candidate will be uploaded two phases. First phase of admit card will Content application, uh, information of city and date examination enable to candidate to make plan plan accordingly. Second page of admit card with the information of examination center and the shift of examination will be available available on the website 2 days before of the examination. Candidate advise download admit card first phase of second phase from of website. ये कह रहे हैं कि हम दो दिन पहले उनका अपने अब, अब उनका दो फेज में हमने किया है। फर्स्ट फेज में हमने आपको एडमिट कार्ड दिया है, उनमें एग्जामिनेशन इन्फॉर्मेशन दिया है सिटी और डेट का, सिटी और डेट का। Examination to enable candidate to make up accordingly second phase admit card with information examination centre. अब कह रहे हैं कि हम पहले फेज में हमने ये किया है, सेकंड फेज में हम ये करने वाले हैं कि दो दिन पहले आपका एग्जामिनेशन का जो सेंटर है मैं उसको आपको क्लियर कर दूंगा। ये बता रहे हैं फर्स्ट फेज में हमने केवल इसमें एडमिट कार्ड आपको सिटी दिया है। The request of change examination city, city examination centre and date of examination will be not entered. चलिए ये बताता हूँ। अब the CTET has rejected image to, ये आपकी बहुत बड़ी नोटिस निकल, ये बहुत बड़ी चीज़ है, ये आप ध्यान से पढ़िएगा। थोड़ा मैं स्पीड से पढ़ रहा हूँ क्योंकि बहुत लंबी वीडियो बनने वाली है। आपको अगर पूरा क्लियर से पढ़ना है तो आप स्पीड धीमे कर लीजिएगा, स्पीड सेक्शन में जा कर के, तो आपको पूरा क्लियर हो जाएगा। The CTET, the CTET unit, unit has rejected image to photo of photo and signature of some candidate which were not in proper format. ये कह रहे हैं कि जिनका प्रॉपर में मतलब सिग्नेचर या फोटो में दिक्कत था, हमने उनको Reject किया है, इमेज को प्रॉपर फॉर्मेट हमने Reject किया है। Such candidate be are informed by sending message. वो कह रहे हैं हमने आपको मैसेज भेज दिया है इन कैंडिडेट को जिनके में ये दिक्कत था। रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर, आपने जो मोबाइल नंबर दिया था उस पर हमने भेज दिया। Upload the correct image again. वो कह रहे हैं कि हमने आपको बता दिया है कुछ नंबर पे कि आप दोबारा से इमेज, करेक्ट इमेज, बढ़िया इमेज डाउनलोड कर दीजिए। मैं but some of the candidate have still not uploaded the correct image, their e admit card are not issued. The candidate who have to upload their correct image immediately the latest latest by 13/11/2021। कह रहे हैं कि जिनका एडमिट कार्ड में फोटो में कोई दिक्कत है, सिग्नेचर में कोई दिक्कत है, उनको एडमिट जो फोटो, उनको जो फोटो अपलोड करना है, सिग्नेचर अपलोड करनी है, वह 13/12/2021 तक कर देनी है। 13/12/2021 तक कर देना है। ये लेटेस्ट डेट है। आपने जो नंबर फॉर्म भरते समय दिया है उसी नंबर पे सीटेट के द्वारा, सीबीएसई के द्वारा भेज दिया गया है। तो आप वो नंबर चालू रखिए, ईमेल आईडी वो चेक करते रहे अपना। Filling which admit card will not issued of any circumstances, circumstances candidate will be not allowed to appear examination after verification of image their admit card admit card be uploaded to website in case any In case any applicant is not able to download his her e admit card, he she may contact CTET union of CBSE. अगर आपको इसमें कोई और भी दिक्कत है तो आप इनका ग्यारह इसमें डाउनलोड यहाँ पे कर सकते हैं। इनका बिटवीन नौ से साढ़े पाँच के बीच आपको इस नंबर पे कंटेक्ट करना है। वर्किंग डेज केवल आप जानते हैं, वर्किंग डेज मतलब संडे को छोड़ करके, छुट्टी को छोड़ करके। The candidate may not to date no admit card card will be sent you them the post. ये कह रहे हैं कि हम आपको एडमिट कार्ड डाक द्वारा भेजने वाले नहीं हैं, आप हमेशा ऑनलाइन ही स्वीकार करिएगा, कोई हम आपको डाक द्वारा भेजने वाले नहीं हैं कोई एडमिट कार्ड। तो प्लीज़ प्रॉपरली ऑनलाइन ही चेक करिएगा, डिजिटल के द्वारा ही, डाक द्वारा कोई नहीं। ये आपको बता दूं, ये सीटेट के द्वारा, सीबीएसई के द्वारा भेजा गया एक नोटिस है, ये आपको बताया गया है। आपने हम आपने आपको मैंने क्लियर कर दिया है। अब भी आपको कोई समस्या हो तो आप हमें वही नंबर पे, जो आपने हमने नंबर बताया है आपको, उस नंबर पर आपको क्या करना है, हमें व्हाट्सअप करना है। अट्ठासी चालीस पंद्रह उन्नीस तिरपन पर केवल व्हाट्सअप करना है। अगर आप व्हाट्सअप नहीं करना चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में वीडियो के नीचे जाइए, कमेंट सेक्शन होगा, कमेंट सेक्शन में आप अपना बताइए प्रॉब्लम क्या है, मैं वहाँ पे भी आपको हल करने का प्रयास करूँगा। तो प्लीज़ बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद। सब्सक्राइब लाइक जरूर करिएगा। Good bye.